जय हिंद साथियों, SD Campus पर आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आज का हमारा टॉपिक है CTET में 120 प्लस नंबर कैसे लाएं। तो हम आपके साथ शेयर करेंगे कि 120 नंबर प्लस कैसे आ सकते हैं, कौन सी हम स्ट्रेटजी अपनाएं, क्या हम पढ़ें, क्या करें, सभी हम आपको बताने वाले हैं। पहले तो सर्वप्रथम हम जानेंगे कि हमारे CTET में सब्जेक्ट कितने होते हैं। सब्जेक्ट हम देखेंगे पहला, यानी हमारे सब्जेक्ट हो गए कितने, पांच, यानी कितने सब्जेक्ट हो गए, पांच। मैथ हो गया हमारा, इंग्लिश, ईवीएस और सीडीपी और हिंदी, यानी पांच सब्जेक्ट, पांच सब्जेक्ट हैं, ये हमारे CTET के सब्जेक्ट हो गए, ठीक है, ये तो हो गए। इसके बाद यानी आगे देखेंगे टोटल नंबर ऑफ क्वेश्चन हमारे कितने आते हैं, ये आते हैं हमारे 150, यानी 150 हमारे प्रश्न हैं और हमारे पास ढाई घंटे समय, यानी 150 मिनट हमारे पास समय है। इसके बाद बात करें कि नो निगेटिव मार्किंग, यानी इसमें कोई निगेटिव मार्किंग नहीं है। आप पेपर के जितने प्रश्न, यानी 150 प्रश्न आपके दिए गए हैं, आप 150 में से 150 पूरे अटेंड कर सकते हैं, ठीक है। अब हम बात करेंगे पासिंग मार्क, ये हमारा है 90, ठीक है, 90 हमारा पासिंग मार्क है। सीडीपी, ठीक है, यानी पहले हम बात करेंगे किसकी, सब्जेक्ट की। सब्जेक्ट हमारे कौन कौन से हैं, ईवीएस हो गया हमारा, सीडीपी हो गया, मैथ हो गया, इंग्लिश और हिंदी, ठीक है। ये हमारे पांच सब्जेक्ट हो गए, पांच हो गए। और ये कितने नंबर का होता है, ईवीएस है हमारा कितने का, 30 का, यानी तीस तीस नंबर के पांच हमारे हो गए, ठीक है। और सीडीपी हमारी 30 नंबर की हो गई, मैथ भी हमारा 30 का, इंग्लिश 30 की और हिंदी। ऐसे ही पेपर सेकंड की बात करें तो ये हमारे कॉमन सब्जेक्ट हैं, ये तीन हमारे कॉमन सब्जेक्ट हैं फर्स्ट एंड सेकंड दोनों के, ठीक है। सीडीपी लैंग्वेज फर्स्ट और language second. Science and math, ये साइंस बैकग्राउंड जिसका होता है उसके लिए है। साइकोलॉजी जो हमारा आर्ट बैक आर्ट बैकग्राउंड से है उसका हो गया, ठीक है। तो ये हमारा पूरा हो गया 150 नंबर का हमारा पेपर, ठीक है, 150 नंबर का हमारा पूरा पेपर हो गया ये, ठीक है। इसमें हम देखते हैं 150 नंबर का पेपर हो गया, 150 ही मिनट हमको मिल रहे हैं, इसमें कोई निगेटिव मार्किंग है नहीं, तो यानी हमको पेपर करना है कितना, पूरा पेपर करना है, यानी एक भी प्रश्न हमको छोड़कर नहीं आना है। पासिंग मार्क की बात करें तो वो हमें चाहिए केवल 90 नंबर, कितने चाहिए, 90 नंबर। अब हम देखेंगे हमारे CTET में कितने तरह के, दो तरह के स्टूडेंट हो गए, यानी लर्नर्स हो गए टू टाइप्स। कितने, एक हो गया न्यू लर्नर्स यानी जो अभी अपनी तैयारी को केवल शुरू करेगा, और एक है ओल्ड लर्नर्स जो तैयारी शुरू कर चुका है। ठीक है, सबसे पहला काम हमारा क्या है, हमें सबसे पहले क्या करना, पहला काम आपको सिलेबस क्या है ये पत देखना है, यानी हमको सबसे पहले ये देखना है कि हमारा CTET का सिलेबस क्या है। ठीक है, उसकी यानी आपकी सिलेबस की वीडियो बना के मैंने आपकी SD campus teaching channel पर आपको प्रोवाइड करा दी है। सभी लोग वहां पर जाकर आप अपने सिलेबस की पूरी डिटेल वीडियो देख सकते हैं। मैंने सिलेबस में भी आपको कुछ यानी उसमें से भी क्या मोस्ट इम्पोर्टेंट है वो पॉइंट भी आपको बताए हैं, यानी आपके पाठ्यक्रम से भी क्या ज़्यादा महत्वपूर्ण है उसके अंदर वो भी आपको अलग वीडियो में बताया है, वो आप जाके देख सकते हैं। पहला काम हम करेंगे, पहला काम हो गया हमारा, हमें याद रखना है हमारे पास है कितना टाइम, हमारे पास है डेढ़ सौ मिनट और डेढ़ सौ क्वेश्चन, यानी पर मिनट पर क्वेश्चन। ठीक है, यानी हमें सबसे पहले अपना टाइम मैनेजमेंट करके चलना है। ये हमें याद रखना है कि हमारा टाइम किसी भी प्रश्न पर ज़्यादा बर्बाद ना हो। दूसरा है हमारा सिलेबस knowledge, यानी सबसे पहले हमें क्या होना चाहिए, अपने पाठ्यक्रम का ज्ञान होना चाहिए कि हमारे CTET में क्या पाठ्यक्रम है। न्यू पैटर्न है तो क्या चेंजमेंट हुआ है हमारे पैटर्न में, ठीक है। और उसमें अब एक आपका हो गया हिंदी, हिंदी हो गया एक, और एक हो गया आपका इंग्लिश। ठीक है, इन दोनों में आपकी जो ग्रामर आती है, आपकी जो ग्रामर आती है इसमें वो कैसी आती है, बेसिक ग्रामर आती है। ठीक है, कोई आपकी उसमें बहुत डीप ग्रामर नहीं पूछी जाती, वो होगी केवल आपकी बेसिक ग्रामर जो आपने पहले से ही पढ़ रखी है। अगर पढ़ रखी है, सभी ने पहले तो पढ़ ही रखी है, और उसको केवल हमको रिवाइज करने की ज़रूरत है, यानी उसमें केवल हमको रिवीजन चाहिए। ठीक है, आगे हम देखते हैं, ये तो हमारा सब्जेक्ट हो गया, यानी पांच सब्जेक्ट हमारे होते हैं दोनों पेपर्स में। ठीक है, तीन कॉमन हो गए हमारे, यानी हमारा सीडीपी और हिंदी और इंग्लिश, यानी ये हमारा, और इसमें सीडीपी लैंग्वेज फर्स्ट और सेकंड, ये हमारे कॉमन पेपर हैं। ठीक है, और साइंस एंड मैथ्स ये साइंस वालों के लिए, साइकोलॉजी वालों के लिए, यानी सोशल साइंस आर्ट साइड के लिए हो गया। ठीक है, सबसे पहले फिर हम देखते हैं कि हमें पेपर को हल करते समय ध्यान में क्या रखना है। पहले तो जब हम पेपर हल करेंगे तो हमें याद रखना है कि हम पेपर यानी ये फर्स्ट पेपर जो हो गया हमारा हो गया फर्स्ट टू फिफ्थ क्लास के लिए। किसके लिए हो गया? फर्स्ट टू फिफ्थ क्लास के लिए। और पेपर सेकंड जो हो गया हमारा सिक्स टू एट्थ क्लास के लिए, ठीक है। ये हमारा पेपर हो गया। अब हमें जब पेपर फर्स्ट दे रहे हैं तो हमें याद रखना है कि हम कौन से बच्चों को ध्यान में रखें, यानी कितने वर्ष के बच्चे की बात हमारे पेपर में क्या कही गई है। ये है हमारे छः से ग्यारह वर्ष तक के बच्चों को ध्यान में रखकर आपको अपना पेपर हल करना है, ठीक है। इसके बाद बात करें पेपर सेकंड की, तो आपको 11 से 14 वर्ष तक के बालक को ध्यान में रखकर पेपर सेकंड अपना हल करना है, ठीक है। ये तो हो गई हमारी सब्जेक्ट की बात, ठीक है। इसके बाद बात करें कि हमारे इसमें ईवीएस के लिए हम आपको सजेस्ट करेंगे, आप हमारे SD campus teaching चैनल पर सारी क्लासेस आपको CTET की प्रोवाइड कराई जा रही हैं, आप उसमें जुड़िए और अपने अपनी मतलब CTET की तैयारी को मजबूत बनाइए। इसमें सी सी डी पी ये हमारा थर्टी नंबर का है। मैथ यानी बात करें जो हमारी पेडागॉजी है सभी में फिफ्टीन फिफ्टीन नंबर की आती है, ठीक है। यानी टोटल पेडागॉजी की बात करें, टोटल जो पेडागॉजी हमारी वो कितने नंबर की आती है, सेवेंटी फाइव प्लस, ठीक है। टोटल पेडागॉजी हमारी जो आती है वो कितनी है, सेवेंटी फाइव प्लस है। यानी आपके पेडागॉजी सभी सब्जेक्ट में सेम होगी, चाहे हिंदी की बात कर लें, चाहे इंग्लिश की बात कर लें, चाहे मैथ की, चाहे सीडीपी, चाहे ईवीएस, ठीक है। यानी सभी में पंद्रह पंद्रह नंबर आपके कि, कितने पंद्रह पंद्रह नंबर आपके किसके पेडागॉजी के रहने वाले हैं। तो ये पेडागॉजी आप सबसे ज़्यादा पेडागॉजी पे ध्यान देना, क्योंकि आपने अगर एक सब्जेक्ट को समझ लिया पेडागॉजी तो सभी में सेम है, तो आप सभी सब्जेक्ट की पेडागॉजी कवर कर सकते हैं, ठीक है। अगला पॉइंट है, हमें सबसे ज़्यादा ध्यान क्या रखना है, बच्चा पहले है, यानी पेपर हल करते समय में याद रखना है कि बच्चे को हमें प्राथमिकता, फर्स्ट प्रायोरिटी किसकी है, बच्चे की, बाद में अध्यापक, यानी आपको बच्चे को ध्यान में रखकर पेपर हल करना है। सेकंड पॉइंट कहता है बच्चे को कभी दंड नहीं देना है, आपको बच्चे को डांटना नहीं है बिल्कुल, ना ही मेंटली टॉर्चर कर सकते हैं आपको, ना उसको, ना ही आप उसको फिजिकली टॉर्चर कर सकते। समझो बच्चा भगवान है, पेपर जब आप दे रहे हो तो उसको भगवान मान लो, ठीक है, भगवान मानकर उसको पेपर हल करना है, बच्चा भगवान है ये समझकर आपको पेपर हल करना है, क्योंकि बच्चे की नेगेटिव कोई भी पॉइंट आता है तो वो सही नहीं होगा। छात्रों को केंद्र में रखकर प्रश्न हल करें, आप बच्चे को बीच में केंद्र में रखकर प्रश्न को हल करना है। अब आप पेपर जब खोल रहे हैं, पेपर शुरू कर रहे हैं, सबसे पहले आप कौन सा सेक्शन शुरू करें, मजबूत विषय पहले करें, जो आपका फेवरेट सेक्शन हो, हिंदी, इंग्लिश, मैथ्स कुछ भी हो, तो उसको पहले सबसे पहले अपने मजबूत विषय से प्रश्न पत्र को हल करना शुरू करें। सकारात्मक उत्तर का चयन करें। हमेशा आप सकारात्मक, निगेटिव जब नहीं लगा हो तब आप उत्तर का चयन करेंगे, वरना आप सकारात्मक उत्तर का चयन करेंगे। ठीक है, अगला पॉइंट कह रहा है किसी भी प्रश्न पर ज्यादा समय ना बिताएं। आप किसी भी, यानी क्योंकि सभी के लिए एक एक मिनट आपको मिल रहा है, तो कोई मतलब प्रश्न ऐसा नहीं होना चाहिए कि किसी प्रश्न को आपने दो मिनट दे दिए, किसी को तीन, किसी को एक ही दिया, तो इससे आपका पेपर छूटने की संभावना है। ठीक है, अगला पॉइंट हमारा है कि हमें ज़्यादा से ज़्यादा अपना किस पे वर्क करना है, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर आपको ज़्यादा से ज़्यादा लगानी है। ठीक है भाई, ये तो हमारी यहाँ तक बात हो गई। अगला पॉइंट कहता है आसान प्रश्न के लिए सबसे अधिक समय एवं कठिन प्रश्न के लिए सबसे बड़े विकल्प का चयन करें। आसान प्रश्न है उसको आप आसानी से सॉल्व कर लेंगे, उस पर ज़्यादा समय बिताने की जरूरत नहीं, क्योंकि वो बहुत जल्दी आए। और कहा है कठिन प्रश्न के लिए, जब ज़्यादा कठिन प्रश्न है आपको नहीं समझ आ रहा, आपको लग रहा है कि ये प्रश्न अब हमारा छूट जाएगा, तो छोड़ने से बेहतर है आप क्या करेंगे, जो प्रश्न यानी चार ऑप्शन दिए होते हमें वन टू थ्री फोर, यानी एक इतना लिखा है, ये सेकंड यहाँ, थर्ड ये, फोर्थ ये। अब हमें लग रहा है कि ये जो प्रश्न है हमारा वो छूट जाएगा, हमें नहीं आएगा, तो आपको क्या करना है कि जो सबसे ज़्यादा लंबा स्टेटमेंट लिखा हो उसको आप राइट टिक करके आइए, केवल उसको पढ़ लीजिए, वो पॉजिटिव है तो आप उसको राइट टिक कर दो। ठीक है, ये हल करने का तरीका है जब हमें नहीं आता है कि हमारा छूटने वाला है। हमें बच्चा बचाना, यानी किसी भी हालत में हमें बच्चे के निगेटिव नहीं रहना, उसको बचाना है। सकारात्मक प्रश्न देखकर ही हल करना है। ठीक है, नकारात्मक है तो जब नहीं लिखा हो तब नकारात्मक हमारा सही होगा। ठीक है, वरना जितने भी आप सकारात्मक शब्द आपको मिले तो समझ लो जहां मिले वो आपका उत्तर सही होगा। कुछ टैग वर्ड हैं जो हंड्रेड परसेंट आपके CTET में काम करते हैं। टैग वर्ड हैं जो आपके हंड्रेड परसेंट अगर उत्तर में होते हैं, बिल्कुल सही टैग वर्ड आपके काम करते हैं। CTET का मतलब होता है कि हमें कोई चीज़ रटने की नहीं है। CTET मतलब आपका केवल प्रेजेंस ऑफ माइंड आपके एग्जाम हॉल में कैसा है इतना मायने रखता है। यानी आपको केवल बच्चे को भगवान मानकर, बच्चे को केंद्र मानकर अपना प्रश्न पत्र हल करना है। ठीक है, यानी आपको उसके निगेटिव कुछ भी नहीं, एक मतलब उसके निगेटिव बिल्कुल जाना ही नहीं है। ठीक है, बिल्कुल उसके निगेटिव नहीं जाना। पॉजिटिव वर्ड्स कुछ हमारे हमने आपको दिए हैं और कुछ निगेटिव दिए हैं।
आप क्लास को अटेंड करिए SD campus teaching चैनल पर, आपको वहाँ बहुत अच्छे से आपकी सारी क्लासेस चल रही है और आपकी तैयारी वहाँ बहुत मजबूत होने वाली है। हम आपको वहाँ ये सभी पॉजिटिव निगेटिव वर्ड सभी आपको वहाँ क्लास में कराने वाले हैं। आप देख सकते हैं हस्तपरक गतिविधि, ये हमारा पॉजिटिव पॉइंट हो गया, जो बच्चा उसमें गतिविधि खुद से करेगा, करके सीखना, जहाँ पर आपको उत्तर में लिखा मिल जाए समझ लो वो आपका उत्तर सही है। अवसर प्रदान करना, ये पॉजिटिव पॉइंट है, आपका सही होगा। प्रोत्साहित करना पॉजिटिव पॉइंट है, आपका बिल्कुल सही होगा। बिल्कुल सृजनात्मक आपका बिल्कुल सही, यानी अब करके सीखना है, प्रेरित करना, बच्चों के साथ चर्चा करना, यानी बच्चों के साथ कम्युनिकेशन करना, ठीक है, मातृभाषा को स्वीकारना, ये सारे आपके कैसे हैं पॉजिटिव पॉइंट। दैनिक जीवन से जोड़ना, दृश्य श्रव्य सामग्री, यानी ये बच्चे को क्या, क्या है, इससे बच्चा बहुत आसानी से सीखता है, यानी विविध गतिविधि करके सीखना, यानी जब वो करके सीखेगा तो आसानी से सीखेगा। सर्वांगीण विकास जैसे शब्द, यानी ये सारे शब्द आपको मिल जाए तो आप समझ लेना आपका उत्तर बिल्कुल सही है। आपको सेंटेंस में दिख जाए। निगेटिव वर्ड है जैसे रटाना, जैसे रटाना हो गया, कंठस्थ करना हो गया, ये जहां आपको मिल जाए आप समझ लेना ये आपका उत्तर नहीं होगा। अगर नहीं उत्तर पूछा है नहीं करके, तब तो आप प्रश्न के अनुसार आपको उत्तर देना है। यानी रटाना निगेटिव पॉइंट है हमारा, कंठस्थ करना, केवल लिखा मिल जाए इस वाक्य में आपको मात्र मिल जाए ही मिल जाए, आपको हतोत्साहित बच्चे को करना हो जाए, पुस्तक केंद्रित हो जाए, बच्चे को दंड देना, सजा देना और बच्चे से याद करवाना, व्याकरण हो जाए, कठोर हो जाए, जैसे सजा, भय, बच्चे को, बच्चे को, बच्चे में भय पैदा करना, शिक्षक केंद्रित, ये सभी आपके निगेटिव पॉइंट हो गए। यानी उत्तर हमें सकारात्मक देख के देना है, किसी भी हालत में हमें सकारात्मकता देखनी है। फिर हम अगला पॉइंट कहता है सभी गद्य पद्य के प्रश्न करते समय ध्यान रखें, पैसे से उत्तर दिखेंगे। आपका पेपर यानी हिंदी में, चाहे हिंदी की बात कर लें आपकी, चाहे आपकी बात कर लें इंग्लिश की, ठीक है, चाहे बात करें इंग्लिश की, आपके जो उत्तर होंगे यानी जो प्रश्न आपके पैसेज के पूछे गए होंगे, यानी लगभग आपके आठ नौ प्रश्न गद्यांश में और सात यानी छः सात प्रश्न ऐसे ही आपको डिवाइडेशन लगभग आठ सात नौ सात ऐसे ही रहता है। इनका आपको गद्यांश में और पद्यांश दो में पूछ लिया जाता है, ठीक है। अब हम बात ऐसे कर लें कि हमारा हिंदी में, हिंदी की बात करें, हिंदी में फर्स्ट पेपर में बात करें तो आपके दो गद्दा, एक गद्यांश और आपका एक काव्यांश आता है, ठीक है, एक गद्यांश और एक काव्यांश आएगा, ठीक है।
और बात करें पेपर सेकंड की, यानी हिंदी पेपर सेकंड की, तो पेपर सेकंड में आपका आएगा दो गद्यांश। क्या आएंगे? दोनों गद्यांश आएंगे। अब आप कहेंगे कि गद्यांश कैसे सॉल्व करें? गद्यांश को सॉल्व करने के लिए आपको कहीं बाहर नहीं भटकना, केवल आपका पैसेज में ही उत्तर आपको मिलेगा। और गद्यांश और काव्यांश में एक दो यानी लगभग तीन चार प्रश्न आपको किसके मिल जाएंगे? ग्रामर की यानी व्याकरण के आपको मिल जाएंगे। गद्यांश के लिए आपको ज़्यादा से ज़्यादा क्या करना है, उसकी प्रैक्टिस करनी, यानी गद्यांश का अभ्यास करना है आपको ज़्यादा से ज़्यादा। इससे अच्छा हमारा और कोई रास्ता नहीं है। गद्यांश का आप लगभग लगभग ले लीजिए फाइव ईयर के जितने भी हैं, आप उनकी अभी से प्रैक्टिस करना शुरू कर दीजिए, क्योंकि हमारे पास टाइम अभी पर्याप्त है जिससे जिससे हम अपनी अच्छी तैयारी कर सकते हैं। ठीक है, आपका पेपर फर्स्ट में ध्यान रखना है कि छः से चौदह वर्ष के बालक को ध्यान में रखकर उत्तर देना है। पेपर सेकंड में हमें ध्यान रखना है ग्यारह से चौदह वर्ष के बालक का हम यानी उसको ध्यान में रखकर हमें उत्तर देना है। ठीक है, तो ये हमारी हो गई यहाँ यानी CTET की बहुत अच्छी स्ट्रेटजी मैंने आपके साथ शेयर करी। आपके कोई भी प्रश्न हो तो आप हमें बता सकते हैं, पूछ सकते हैं ऑफलाइन कमेंट करके आपके प्रश्न के अनुसार फिर से हम आपको वीडियो बनाकर आपका उत्तर देने देंगे। ठीक है, यानी गद्यांश और काव्यांश इन दोनों की तैयारी आप किससे करेंगे, ज़्यादा से ज़्यादा आप प्रैक्टिस करके, और आप प्रीवियस ईयर अभी से लगाना शुरू कर दीजिए। ठीक है, टैग वर्ड है वो आपके हंड्रेड परसेंट काम करते हैं, इसमें कोई दोहरा बिल्कुल नहीं है। इसलिए आप एक स्ट्रेटजी, एक यानी अपना स्ट्रेटजी के साथ पूरा काम करते रहिए, क्योंकि पर्याप्त समय है हमारे पास और हम अपनी तैयारी को बहुत बेहतर बना सकते हैं। तो ऐसी ही जानकारी के लिए जुड़े रहिए एस डी टीचिंग चैनल पर। धन्यवाद।